रन्की वोजों से नहीं मिल रहा है काम आनिल कपूर के शो में शामिल टू बड़ी एक्ट्रिस का खुलासा जियो सिनमा पर बिग बॉस ओटिटी शुरू हो गया है आनिल कपूर के शो में 16 कंटस्टन्स के एंट्री विये इन कंटस्टन्स में सना मकबूल और पॉलमी दास पीशा मिले सना ने अपनी करियर के शुरुवात डिजनी के टीवी सीरियल इशान सपनों को आवान बे के साथ की थी टीवी सीरियल के साथ साथ कुछ टमिल और तेल कूफ फिल्मों में भी सना ने अपनी आक्टिंग का कमाल दिखाया पॉलमी दास की बात करें तो कोल का था कि इस खूबसूरत एक्टरस ने इंडियास टॉप मॉडल से अपनी करियर की शुरुआ की थी इन दोनों एक्टरस ने बिग बॉसल घर में एक बड़ा कुलासा किया सना और पॉलमी अनिकबूर की शो में अपने रंग को लेकर बात कर दीव में ज़राई इंडस्ट्री पर रंग भी कारोप लदाते वी पॉलमी ने कहा कि जोब भी वो कोई आडिशन देती तब उन्हीं ये कहते विरेजिक किया जाता तो ये किर्दार नौट की लड़की का है और आप इस किर्दार के लिए सही नहीं है सना ने भी पॉलमी की बातों पर हमें भरते भी कहा कि उनके साथ भी कई बार ऐसा हुआ है लेकिन फिर भी उन्हीं अपने रंग पर गर्व है और इस तरह के रिजेक्शन की उन्हें आदत हो गई है इस बात चीक के दोड़ान पॉलमी ने कहा कि बार बार इस तरह के रिजेक्शन का सामना करने की वज़े से वो इंडस्ट्री से काफी जादा बिसपॉइंट है इंडस्ट्री का गोरे रंग के लिए अब सेशन कोई बड़ी बात नहीं है वाली वोट से लेकर टीवी तेक कई अक्ट्रस कों के रंग की वज़े से कई बड़े प्रोजेक्ट से हाध होना पड़ा पॉलमी दास और सना मक्बूल से पहले बर्खा बेस्ट पारूल चोहान, क्रिदिका सेंगार उलगा गुपता जैसे कई टीवी अक्ट्रस कों के रंग के वज़े से रिलेशन का सामना करना पड़ा